दोस्तो ये वीडियो है मेरी पेन कार्ड और अधार कार्ड को लिंक कराने से रेलेटेड दोस्तो 31 मार्च 2023 तक अगर आपने अपने पेन कार्ड को अधार कार्ड से लिंक नहीं किया तो आपका पेन नंबर यान पेन कार्ड इन्वैलिड हो जाएगा इन्वैलिड हो जाएगा वो कहीं पर भी काम नहीं करेगा वही इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ ऐसे लोग जिनको 31 मार्ट 2023 तक अपना पेन नमबर यानि पेन कार्ड अपने आधार कार्ड से लिंक करना mandatory नहीं है यानि जरूरी नहीं है वो 31 मार्ट 2023 के बाद भी अपना पेन कार्ड से लिंक करा सकते हैं या उससे पहले अपनी मर्जी से करा सकते हैं इन लोगों में नमबर वन है NRI यानि नौन रिजिडेंस आफ इंडिया ऐसे लोग जो भारत में NRI है उनको अपना पेन कार्ड अधार कार्ड से लिंक करना 31 मार्ट 2023 तक mandatory नहीं है वे उसके बाद भी अपन भारत के नागरिक नहीं है और उनके पास पेन कार्ड है यानि पेन नमबर है तो उनको मेंडेटरी नहीं है 31 मार्ट 2023 तक अपना पेन कार्ड अधार कार्ड से लिंक करना इसके बाद है नमबर तीन पर ऐसे लोग जिनकी उम्र 80 साल से उपर ऐसे लोग जो सुपर सीनियर अधार कार्ड से लिंक कराना 31 मार्च 2,023 तक मेंडेटरी नहीं है इसके बाद नमबर 4 पर है भारत में रहने वाले ऐसे लोग जो कि भारत के असम या मेगाले या जम्मू कस्मीर में रहते हैं तो इन लोगों को अपना पेरें कार्ड अपने आधार कार्ड से लिंक कराना 31 March 2023 तक mandatory नहीं है वे लोग अपने पेन कार्ड को अपने आधार कार्ड से 31 March 2023 के बाद भी लिंक करा सकते हैं अगर वो अपनी मर्जी सच्चा है तो 31 March 2023 से पहले अपने आधार को पेन कार्ड से लिंक करा सकते हैं उनका pay number inoperative या invalid नहीं होगा इसके बारे में Government of India के revenue department ने एक notification इस्यू किया था उसका नमबर था 37.2017 जो की 11 माई 2017 को इस्यू किया गया था आप इस notification को देख सकते हैं इसमें clear लिखा हुआ है दोस्तो अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो अच्छा लगा हो informative लगा हो तो आप मेरे YouTube चैनल Facts No को जरूर सब्सक्राइब कीज़ेगा और मेरी इस वीडियो को जाद से अदा शेर कीज़ेगा और लाइक कीज़ेगा साथ मैं घंटी के निशान पर क्लिक करना नहीं भूलिएगा आप घंटी के निशान पर क्लिक करेंगे तो आपको मेरी हर वीडियो का notification मिलेगा तो आप मेरी उस वीडियो को सबसे पहले देख सकते हैं थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो दुनिया भर की नहीं नहीं जानकारी की बहतरी वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल फैक्शन को जरूर सब्सक्राइब कीज़ेगा आपको सब्सक्राइब लिखे हुए पर डबल क्लिक करना है और उसके बाद आपको गंडी का निशान दिखाई देगा वहां पर किलिक करके और पर किलिक करना है और पर जरूर किलिक कीजिएगा